विलासपूर सिंस और जिला अस्पताल में देखने कुमला की भारती कोरोना वायरस के बीच अब स्वास्थ दिवाग ने भी अपनी तयारियां सुरू कर दी चीन में बढ़ते कोरोना वायरस को देखते हुए भारत सरकार ने भी अपनी तयारियां सुरू कर दी केंद्री स्वास्थ मंतरी लगातार राज्यों के अधिकारियों और स्वास्थ मंतरियों के साथ बैठक लेकर कोरोना वारिस का जाया ले रहे हैं के साथ की टेस्टिंग बढ़ाने और बाहर से आने वाले लोगों की सतत मॉनिट्रिंग और जाच के निर्देश दिये जा रहे हैं मंगलवार को केंद्र स्वास्थ मंतरावे के द्वारा कोरोना की तैयारी को लेकर मॉक ग्रिड भी चलाया गया जिसमें पूरे देश भर के अस्पतालों को जोड़ा गया विलासपुर की बात करें तो मदूदा समय में विलाशपुर जिले में 52 बेंटिलेटर बड़ों के लिए उपलब है तो वहीं 13 बेंटिलेटर बच्चों के लिए उपलब है जबकि 840 जंबो सिलेंडर उपलब है इसके अलावा विलासपुर जिले के जिला अस्पताल में त तो वहीं आने वाले समय में अगर केस बढ़ती है इस बैड की संख्या सौपी जा सकती है इसके अलावा पिछली बार जिस तरह से जिला अस्पताल कोरोना वाइरस किया गया था इस बार भी वेवस्था की जा सकती है जाहिल तोर पर स्वाफ्त विभाग अपनी तरफ से पूरी तयारियां कर रहा है इधर लोगों से भी अपील की जा रही है कि गाइड लाइन्स का पालन करें जी बताएंगे सिम्स के काफी आववस्था है क्या कहना है इस पर आववस्था भाइसाब मैं स्वैम गया हूँ वहाँ जाके आप डर जाओगे यह नरक लोग है ब्लासपूर का सिम्स नरक लोग में तबदिल हो चुका है स्वास आदमी अगर वहाँ गया तो उसका डेट बॉड़ी ही बाहर आएगा यह स्थिती में दिखता है इतना गंदगी चारो तरब गंदगी है डॉक्टर भी जिस हिसाब से मरीज से पेश आते हैं मैं डॉक्टरों से भी निवेदन करूंगा मैं भी एक डॉक्टर कुत्र हूँ जो प्यार से बात कीजिए नर्स लोगों का जो बहवार है मरीज के प्रती अब धहसत आ जाएगा आपको विस्तर का हाल देखिए मतलब यह मैं बोलनी रहा हूं यह स्वैम सहर के विधायग जी बरतमान में जो हैं और महा पहौर जी मीडिया वालों को साथ लेके जाएए और जनता को दिखाईए जो अस्वास मंत्री जी को भी मैं बोलना आवान करता हूं एक बर आये अब ग्लासपूर स्मार्ट सिटी का यह जो सीम्स का दुर्गती बना रखे हैं अज जान के साथ जो खिलवाड कर रहे हैं सामने करोना है करोना के आने की संभावना है उसमें यह इस्तिती इनकी है तो कुल मिलाके मुझे जो समझ में आ रहा है इनको जनता से को लगे वे